महिंद्रा ने कैनड़ा में अपने ऑपरेशन को बंद करने का एलान किया है क्या है बुरा मामला? आपको इस वीडियो में समझाते हैं नमस्ते, मैं हूं अदीदी शार आपने कंपनी रेसेन एरोस्पेस कॉपरेशन कैनड़ा को Voluntary Wases पर बंद करने का फैसला किया है Recent Aerospace Corporation में Mahindra & Mahindra की 11.1 पीसी दी हिस्से दाली थी आनद Mahindra के इस फैसले के बाद से Mahindra & Mahindra को 72 करोर रुपे से जादा को लुकसान हो चुका है Mahindra & Mahindra ने ये फैसला भारत और कैनेडा के बीच लगदार बढ़ते तनाव को देखते हो लिया है Mahindra & Mahindra ने Regulatory Filing में Stock Exchange को इंफर्म किया कि Recent Aerospace Corporation Canada Corporation Canada में Certificate of Dissolution 20 सतंबर 2023 को मिल गया है जिसके कंपणी को जानकारी दी गई है Mahindra ने बताया है कि इसी के साथ Recent Cooperation बंद हो गया है और Inter Accounting Standards के तहर 20 सतंबर 2023 सो उसका कोई लिया देना नहीं है Recent के लिक्विडेशन पर कंपणी को लगभग 5 Canada Dollars मिलेगी मतलब कि भारते करिंसी में लगभग 28 करोड 7 लाख रुपए बंदाएगी इस खबर के सामने आने के बाद Stock Exchange पर महिंद्रा इन महिंद्रा के स्टॉक में बड़ी गिरावट देखने को मिली है Share 3.1 एक फीज़ी यानि कि 50.75 रुपए की गिरावट के साथ 15183 रुपए पर बंद हुआ है महिंद्रा इन महिंद्रा के इस फैसले से Canada को बड़ा जटका लगा है लेकिन आपको बताते कि Canada Pension Fund ने कई भारतिय कंपनियों में मोटा इन्वेस्ट किया हुआ है Public Disclosure के मुताबिक Canada Pension Plan Investment Board के 6 भारतिय कंपनियों में निवेश की वेल्यू 16,000 करों रुपए से जादा है इन कंपनियों में Zomato, Paytm, Indistar, Nika, Oatak Mahindra Bank और Delivery शामिल है आपको उतादे कि Canada और भारत की बीच तनाफ की सिती है और ये तनाफ की सिती पैदा की है खुद Canada के PM Justin Trudeau ने Canada की PM ने पहले तो भारत पर वितुक के आरोप लगाए फिर भारत के टॉप डिप्लोमाट को निश्काशित किया और फिर Canada और नागरिकों के लिए एडवाईजर जारी कर दे बात बढ़ी तो ज़िए सिटूडो अपने हेकड़ी से पीछे हरते विने जराए कहने लगे कि हम किसी को उकसाना नहीं चाते दोनों देशों के इस्तनाफ के बीच अब आनन महिंडरा की महिंडरा और महिंडरा का ये फैसला आठ रवस्था के लिहाज से कैनेडा के लिए एक बड़े चोट है खैर इस वीडियो पर आप क्या सोचते हैं